नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम लोग Basic Electrical Engineering के शॉर्ट नोट्स यहाँ पर देख रहे हैं और इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियोस में डिस्कस किया था यूनिट्स एंड डायमेंशन और फिर उसके बाद रजिस्टर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे capacitor की। Capacitor क्या होता है, इसके कितने टाइप होते हैं, इसको हम यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं दोस्तों कि capacitor क्या होता है। What is capacitor? Capacitor क्या है? A capacitor is an electrical component that stores charge. तो capacitor जो है वो एक इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है जो कि चार्ज को स्टोर करता है। It is consist of two conductors close to each other where the two conductors are two metal plates. तो ये जो capacitor होता है यह बनता है दो कंडक्टर से मिलकर बना होता है, जिसमें ये जो दोनों कंडक्टर होते हैं वो पास-पास होती हैं। अब यहाँ पर कंडक्टर कहने का मतलब ये है कि ये जो दो कंडक्टर हैं वो मेटल प्लेट हैं। The plates are separated by insulating material called dielectric. तो ये जो दोस्तों प्लेटें होती हैं इनके बीच में हम इंसुलेटिंग मटेरियल को फिल करते हैं। तो दोस्तों ये जो अब बनता है यह हमारा कहलाता है capacitor, और इसके बीच में जो हम लोग जो इंसुलेटिंग मटेरियल फिल करेंगे वो कहलाता है डाइलेक्ट्रिक। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये है हमारा एक capacitor जिसमें हमने जो है इंसुलेटिंग मटेरियल हमने फिल किया है, जिसको दोस्तों हम लोग कहते हैं डाइलेक्ट्रिक। और यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ये हैं इसके टर्मिनल पॉजिटिव एंड नेगेटिव, और ये जो दोस्तों डी है ये आपकी इन दोनों के प्लेट के बीच की डिस्टेंस है। तो इसको हम, इसका जो दोस्तों सिंबल होता है वो दोस्तों कुछ इस प्रकार सिंबल रहता है, इसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। सी इज इक्वल टू होता है एप्सिलॉन ए वाई डी, या फिर इसी को हम बोलते हैं epsilon naught epsilon R A upon D. दोस्तों इसकी यूनिट होती है farad. The ratio of Q by V is the gradient of straight line. तो यहाँ पे आप दोस्तों देख रहे हैं कि ये एक ग्राफ है क्यू वर्सेस वी का। तो यहाँ पे ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये दोस्तों है एक बिल्कुल लीनियर लाइन, ठीक है, स्ट्रेट लाइन है। तो यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे हम एक रेशियो देखें क्यू और वी का, तो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि ये कांस्टेंट रहता है। आइए देखते हैं कि ये कांस्टेंट कैसे रहता है। जैसे कि दोस्तों अगर हम बी को लेते हैं दो और क्यू को लेते हैं चार, तो चार बटे दो यानी कि ये हो जाएगा हमारा दो। अब यदि हम बी को लेते हैं चार और क्यू को लेते हैं आठ, तो आठ बटे दो यानी कि ये दो नहीं सॉरी यहाँ पे चार होगा क्योंकि हम वोल्टेज को चार ले रहे हैं इस बार, तो यहाँ पे ये हो जाएगा दो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्यू वाई बी का जो रेशियो है वो एक कांस्टेंट है, हमेशा यहाँ पर टू आ रहा है। तो दोस्तों यह जो कांस्टेंट है इसी को हम बोलते हैं यहाँ पर सी, capacitance. तो क्यू बराबर हम इसे सी वी भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि capacitor जो है वो आपका is capacitance is equal to charge store upon potential difference, यानी कि C is equal to Q by V.
Capacitor does not depends upon the thickness of a plate. तो ये जो capacitor होता है वो प्लेट की थिकनेस पर डिपेंड नहीं करता है। Capacitor stored the energy in the form of electric field. तो ये जो capacitor होते हैं ये एनर्जी को स्टोर कर लेते हैं किस फॉर्म में, इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में। तो एनर्जी का दोस्तों इसके लिए फार्मूला हो जाता है हमारा E is equal to one by two C V square. अब देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ से C is equal to क्या है आपका क्यू वाई बी। तो जब आप यहाँ पर सी की जगह पर क्यू वाई बी लिखेंगे तो बी से बी कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा सिर्फ और सिर्फ आपका वन बाई टू क्यू और बी। तो इसी तरह से दोस्तों हमारा ये जो one by two Q square upon C है, ये भी फार्मूला इसी तरह से कन्वर्जन करके बना है। तो यूनिट ऑफ एनर्जी दोस्तों यूनिट होती है इसकी joule. Charging of capacitor, capacitor की चार्जिंग देखिए दोस्तों, जब हमारा capacitor चार्ज हो रहा होता है तो उस समय दोस्तों करंट की इक्वेशन होती है I C T is equal to I naught E की power minus T by tau. इसी तरह दोस्तों जो वोल्टेज की इक्वेशन होती है वो होती है V C T is equal to V naught one minus E की power minus T by tau. Charge की इक्वेशन दोस्तों होती है Q C T is equal to Q naught one minus E की power minus T by tau. अब देखिए दोस्तों डिस्चार्जिंग की जो इक्वेशन होती है capacitor of discharging, discharging of capacitor, current की इक्वेशन होती है I C T is equal to minus I naught E की power minus T by tau. तो यहाँ पे दोस्तों आ जाता है हमारा माइनस। वोल्टेज की equation B C T is equal to V naught E की power minus T by tau. Charge की दोस्तों इक्वेशन होती है Q C T is equal to Q naught E की power minus T by tau. अब यहाँ पे दोस्तों देखते हैं टाइम कांस्टेंट। दोस्तों capacitor के लिए जो हमारा दोस्तों capacitor के लिए time constant for capacitor, capacitor के लिए जो दोस्तों टाइम कांस्टेंट होता है वो होता है tau is equal to R C. Capacitance for various capacitors, तो कई सारे दोस्तों capacitor होते हैं, उसके लिए हमारा दोस्तों कौन-कौन सा फार्मूला बनता है तो यहाँ पे हम देखते हैं। एक टाइप होता है दोस्तों parallel प्लेट capacitor. इसमें हमारा जो पहला टाइप आता है वो दोस्तों है यूनिफॉर्म डाइइलेक्ट्रिक मीडियम, जिसका फार्मूला होता है दोस्तों C is equal to epsilon naught epsilon R A by D. अब ये दोस्तों किसके लिए, ये है एक मीडियम के लिए। और वहीं अगर हम बात करें एयर के लिए तो एयर के लिए दोस्तों हमारा फार्मूला होता है C is equal to epsilon naught A by D. ज़्यादातर दोस्तों आप लोगों ने जो है फार्मूले, ये वाला फार्मूला देखा होगा, इस पर आप लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए ये फार्मूला हमारा इसलिए बना है क्योंकि यहाँ पर एप्सिलॉन की वैल्यू, एप्सिलॉन आर की वैल्यू है यहाँ पर वन। देखिए ये होता है हमारा epsilon is equal to epsilon naught epsilon R.
एप्सिलॉन जो है ये दोस्तों हमारा होता है एब्सोल्यूट परमिटिविटी। ये जो दोस्तों है ये हमारी होती है परमिटिविटी इन फ्री स्पेस, और ये दोस्तों जो एप्सिलॉन आर है ये हमारी होती है रिलेटिव परमिटिविटी। तो एयर के लिए इसका मान दोस्तों हो जाता है वन, बाकी अदर के लिए दोस्तों इनका जो है मान चेंज होता है। तो अब हम देखते हैं मीडियम पार्शली एयर। इसका मतलब क्या हुआ, when some part of parallel plate capacitor have air medium and some part have another medium. तो कहने का मतलब ये है कि ये एक ऐसा capacitor है जिसमें कुछ पार्ट जो है उसमें हमारा एयर है और इसके कुछ पार्ट में हमारा जो है अनदर कुछ अलग मीडियम है, ठीक है। एक पार्ट हमारा एयर है और दूसरा जो है वो अलग अलग मीडियम है। तो इस कंडीशन में हमारा जो फार्मूला बनेगा वो बनेगा ये C is equal to epsilon naught A upon D minus T minus T upon epsilon R. तो यहाँ पे दोस्तों ये जो स्मॉल टी है ये है हमारी थिकनेस ऑफ डाइलेक्ट्रिक। जो capacitor होता है वो डिपेंड नहीं करता है प्लेट की थिकनेस पर, लेकिन यहाँ पे ये जो आपका दोस्तों टी है ये है हमारी डाइलेक्ट्रिक की थिकनेस। एप्सिलॉन आर इसे हम बोलते हैं रिलेटिव परमिटिविटी। अब दोस्तों देखते हैं हम कंपोजिट मीडियम। इसके लिए दोस्तों जो फार्मूला होता है वो हमारा ये होता है C is equal to epsilon naught A upon T T one upon epsilon R one plus T two upon epsilon R two plus T three upon epsilon R three. Next है मल्टीप्लेट capacitor. इसके लिए दोस्तों फार्मूला हमारा होता है C is equal to N minus one into epsilon naught epsilon R A upon T. और यहाँ पे दोस्तों जो एन है वो है नंबर ऑफ प्लेट, प्लेटों की संख्या। अब दोस्तों दूसरा टाइप हमारा आता है सिलेंड्रिकल capacitor. इसके लिए जो हमारा फार्मूला होता है वो ये होता है C is equal to two pi epsilon naught epsilon R upon log E R two upon R one. तो इसे अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर पर लेंथ की अगर हम बात करें तो इसके लिए दोस्तों हो जाता है farad per metre. Potential gradient in a cylindrical capacitor small G. तो दोस्तों जो हमारा ग्रेडियंट होता है, ग्रेडियंट मैक्स ग्रेडियंट के लिए हमारा फॉर्मूला बनता है B upon R one log E R two upon R one. वहीं दोस्तों जी मिनिमम का फार्मूला यहाँ पर बनता है V upon R two log R two upon R one. अब देखते हैं यहाँ पर कन्वर्जन ऑफ capacitor. जैसे दोस्तों हमारा Resistance में हमारा कन्वर्जन होता है स्टार टू डेल्टा और डेल्टा टू स्टार, इसी तरह से दोस्तों capacitor में भी हमारा कन्वर्जन होता है डेल्टा टू स्टार और स्टार टू डेल्टा। तो यहाँ पे हम देखते हैं डेल्टा टू स्टार, यानी कि ये डेल्टा है इसे हम यहाँ पर स्टार में चेंज कर रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हमें सी ए की वैल्यू निकालनी है स्टार में, तो कैसे निकालेंगे, इसका दोस्तों फार्मूला होगा C A is equal to C A B, जो कि आपका ये वाला है, C C A, C A B दोस्तों ये वाला है और सी सी ए दोस्तों ये है। इन दोनों को हम ऐड करेंगे, इसके बाद इन्हीं दोनों के दोस्तों मल्टीप्लाई कराएंगे और इसके बाद इसके सामने जो दोस्तों capacitor है ये वाला, इससे हम इसको डिवाइड कर देंगे। इसी तरह से दोस्तों हम यहाँ पर सी बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। C A B, C A B अब देखिए कहाँ पे है दोस्तों, ये है, और C B C, C B C दोस्तों ये है। इन दोनों को दोस्तों ऐड करेंगे, इसके बाद इन्हीं दोनों की मल्टीप्लाई कराएंगे और इसके बाद ये जो दोस्तों सामने वाला capacitor है इससे हम इसको डिवाइड कर देंगे। इसी तरह से दोस्तों सी सी की भी वैल्यू हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। स्टार टू डेल्टा, यानी कि अब हम जा रहे हैं स्टार से डेल्टा में। तो C A B, C A B का मतलब दोस्तों हम लोग ये वाला रेजिस्टेंस यहाँ पर निकालेंगे। किस तरीके से निकलेगा ये रेजिस्टेंस, तो देखिए C A B is equal to C A into C B. तो सी ए ये हो गया और सी बी हमारा रेजिस्टेंस ये हो गया। इन दोनों की दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे और इसके बाद इन सभी capacitor को जोड़ के हम इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा सी ए बी capacitor निकल आएगा। इसी तरह से दोस्तों सी बी सी और इसी तरह से सी सी ए capacitor हम यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आपका डेल्टा टू स्टार और स्टार टू डेल्टा कन्वर्जन, किसका, capacitance का। Capacitor in series, series में capacitor का दोस्तों फार्मूला हमारा होता है C one upon C C is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. दोस्तों जो रेजिस्टेंस में हमारा पैरेलल में जिस तरह से हमारा फार्मूला बनता है, यहाँ पे उसका सीरीज में बनता है। तो capacitor इन parallel, parallel में हमारा यहाँ पर बन जाता है formula C is equal to C one plus C two plus C three. Concept of short circuit and open circuit of capacitor with respect to time. तो देखिए यहाँ पे शॉर्ट सर्किट और ओपन सर्किट, यहाँ पे करंट और वोल्टेज होंगे। तो करंट की दोस्तों जो इक्वेशन होती है वो हमारी होती है I C is equal to C D V by D T. इसी तरह से दोस्तों हमारा वोल्टेज की इक्वेशन होती है B C T is equal to one upon C, यहाँ पे जीरो से टी तक हम लिमिट लगाएंगे और I C T D T plus B, B not zero, B zero not negative. चलिए टाइप्स ऑफ capacitor, हमारे जो टाइप होते हैं capacitor के, उनके दोस्तों कुछ टाइप यहाँ पर दिखाए हैं, जिसमें हमारा पहला टाइप है यहाँ पर air capacitor, paper capacitor, plastic film capacitor, mica capacitor, ceramic capacitor और electrolytic capacitor. Some important points, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम यहाँ पर देख लेते हैं capacitor से रिलेटेड। देखिए पहला पॉइंट है capacitor opposes rate of change of voltage. तो दोस्तों ये जो capacitor होता है ये वोल्टेज के चेंज होने को, आ, मतलब वोल्टेज के चेंज होने का विरोध करता है capacitor. The capacitor never dissipate energy but only store it. तो कहने का यहाँ पर मतलब ये हुआ कि जो capacitor है वो कभी भी एनर्जी को डिसिपेट नहीं करेगा, ठीक है, कभी भी capacitor जो है वो एनर्जी को डिसिपेट नहीं करेगा, लेकिन वो एनर्जी को स्टोर कर लेगा। अब स्टोर करेगा तो वो दूसरे को डिलीवर करेगा, स्टोर करेगा फिर डिलीवर करेगा, लेकिन वो खुद से कभी भी एनर्जी को जो है वो जनरेट नहीं करेगा।
Capacitor store the energy in the electric field. तो अभी बताया था दोस्तों जो capacitor होता है वो एनर्जी को स्टोर करता है और वो किस फॉर्म में करता है, वो हमारा करता है इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में। पोलराइज्ड capacitor है पॉजिटिव एंड नेगेटिव टर्मिनल। तो जो दोस्तों पोलराइज्ड capacitor हैं वो उस, उस पर दोस्तों हमारे पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल दिए होते हैं and must be connected to a circuit in the correct polarity. तो इस तरह के जो capacitor होते हैं पोलराइज्ड capacitor, इनको बहुत ही ज़रूरी होता है सर्किट में करेक्ट पोलरिटी के साथ में कनेक्ट करना।